नमस्कार। आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण का मतदान जारी। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार आज शाम समाप्त होगा। संकटग्रस्त यूक्रेन से ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत अब तक ग्यारह हजार से अधिक भारतीयों को स्वदेश लाया गया। रूस ने यूक्रेन में यूरोप के सबसे बड़े परमाणु केंद्र पर कब्जा किया। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा। पाकिस्तान से कहा वो आतंकी मामलों की जांच और मुकदमा चलाने के लिए और कड़े कदम उठाए। बंगाल की खाड़ी में दक्षिण पश्चिम में दबाव का क्षेत्र गहरा गया है। ऑस्ट्रेलिया के महान क्रिकेटर शेन वॉर्न का निधन और मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के दूसरे दिन भारत आज छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन से आगे खेलेगा। समाचार प्रभात में रवि कपूर के साथ मैं लवलीन निगम। श्रोताओं से अपील है कि कोविड से सुरक्षित रहने के लिए कृपया इन चार सरल उपायों का पालन अवश्य करें। पूर्ण टीकाकरण कराएं, मास्क पहनें, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। और अब समाचार विस्तार से। मणिपुर में विधानसभा चुनावों के दूसरे और अंतिम चरण के वोट डाले जा रहे हैं। मतदान सुबह सात बजे शुरू हुआ और शाम चार बजे तक चलेगा। इस चरण में ग्यारह जिलों की बाईस विधानसभा सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं। मतदान की ताजा जानकारी के लिए अपने संवाददाता जे जे थोकचोम से बात करते हैं। हेलो जी थोकचोम, इस समय आप कहाँ हैं और वहां मतदान कैसा चल रहा है?
लवलीन, अभी मैं थौबाल जिले के लिलोंग विधानसभा क्षेत्र के एक मॉडल मतदान केंद्र पर हूँ। मौसम साफ है और धूप खिली हुई है और बड़ी संख्या में मतदाता वोट डालने के लिए पहले से ही लंबी लाइन में है। महिला और पुरुष मतदाताओं के लिए अलग अलग लाइनें हैं और यहाँ देखा गया है कि पुरुष मतदाताओं की संख्या महिला मतदाताओं से अधिक है। चुनाव अधिकारी अस्सी से अधिक और विकलांग मतदाताओं को मतदान केंद्र के अंदर जाने की मदद कर रहे हैं। क्यू सिस्टम में फिजिकल डिस्टेंसिंग के लिए मार्किंग की गई है और मतदाता कोविड नाइन्टीन गाइडलाइंस का पालन कर रहे हैं। जरूरतमंद मतदाताओं को व्हील चेयर की सहायता दी जा रही है और मतदाताओं को मतदान केंद्र के अंदर मोबाइल फोन लाने की अनुमति नहीं है। लवलीन, ये कहा जा सकता है कि मतदान बहुत ही सुचारू और सफल तरीके से चल रहा है। 28 फरवरी को हुए पहले चरण के मतदान में मणिपुर में लगभग नवासी प्रतिशत मतदान हुआ था। अभी मतदान केंद्रों पर चल रही परिस्थितियों को देखते हुए ये उम्मीद की जाती है कि मणिपुर में दूसरे चरण की मतदान में भी मतदान बहुत अधिक होगा। लवलीन।
बहुत अच्छी बात थोकचोम आपने बताई कि पहले चरण में भी काफी मात्रा में लोग बाहर निकले थे और उन्होंने मतदान किया था और इस चरण में भी सुबह अभी आठ बजे हैं और बड़ी मात्रा में लोग आ रहे हैं, वोट डाल रहे हैं। आज के मतदान के लिए किस तरह के सुरक्षा प्रबंध किए गए हैं?
लवलीन, मतदान केंद्रों और उसके आसपास सुरक्षा की कड़ी बंदोबस्त किया गया है। दूसरे चरण का मतदान 22 विधानसभा क्षेत्रों के एक हजार दो सौ सैंतालीस मतदान केंद्रों पर हो रही है। 10 जिलों के 22 विधानसभा क्षेत्रों में अर्धसैनिक बलों की 300 से अधिक कंपनियां तैनात की गई हैं। चार पहाड़ी जिले उखरुल, कामजोंग, चांदिल और तेंगनौपल म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है और दो जिले सेनापति और जिरीबाम अन्य राज्यों के साथ सीमा पर है। इसलिए सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा उपाय पहले से ही तेज कर दिया गया है और सीमाओं को सील कर दिया गया है। राज्य पुलिस भी मतदान क्षेत्रों में पेट्रोलिंग कर रही है। इलेक्शन ऑब्जर्वर्स और माइक्रो ऑब्जर्वर भी नियमित रूप में मतदान केंद्रों का दौरा कर रहे हैं। लवलीन।
थोकचोम, एक एक और बात आपसे जानना चाहेंगे कि इस चरण में जो मतदान हो रहा है उसका महत्व क्या है और कौन कौन से प्रमुख उम्मीदवार हैं जिनका आज जो है चुनावी भाग्य का फैसला होगा?
लवली, पिछले आम चुनाव में इन 22 विधानसभा क्षेत्रों में कांग्रेस को 12 सीटें मिली थी, जबकि भाजपा को केवल तीन सीटें मिली थी। थौबाल और कक्चिंग को कांग्रेस के जिले के रूप में जाना जाता है, क्योंकि कांग्रेस ने पिछले चुनाव में इन दो जिलों के 10 में से 8 सीटें मिली थी। इस बार भाजपा ने सभी सीटों पर अपना उम्मीदवार उतारे हैं और इसलिए यह चरण भाजपा के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी भी पिछले चुनाव में पार्टी को मिली संख्या को बनाए रखने की कोशिश कर रही है। दूसरी वजह एनपीएफ है, जिसे इन विधानसभा क्षेत्रों से सभी चार मौजूदा विधायक मिली थी। पार्टी ने इस चरण में दस उम्मीदवार उतारे हैं और पार्टी को इस बार सीटें बढ़ाने की उम्मीद है। लवलीन, अगर हम इस चरण के प्रमुख उम्मीदवारों के बारे में बात करते हैं तो इनमें से पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता ओक्रम इबोबी और उनके बेटे सूरज कुमार ओक्रम, कांग्रेस नेता गैखांगम, एनपीएफ के नेता और मंत्री अवांगबम निमाई और एल दिखो का नाम लिया जा सकता है। लवलीन।
थोकचोम, मतदान की ताजा जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। नौ जिलों की चौवन विधानसभा सीटों पर सोमवार को वोट डाले जाएंगे। ये जिले हैं मऊ, आजमगढ़, जौनपुर, गाजीपुर, वाराणसी, चंदौली, मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही। कुल 613 उम्मीदवार मैदान में हैं। हमारे संवाददाता की रिपोर्ट।
वरिष्ठ भाजपा नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वाराणसी में प्रबुद्ध जनों और साहित्य तथा समाज के विभिन्न क्षेत्रों के बुद्धिजीवी वर्गों के साथ एक बैठक करेंगे। उसके बाद वो बनारस के खजूरी इलाके में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने कल देर शाम अपना रोड शो किया। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री तथा उत्तर प्रदेश चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी के सह प्रभारी अनुराग सिंह ठाकुर ने चिकित्सा के क्षेत्र में काम कर रहे लोगों के साथ बैठक की।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कल वाराणसी में एक रैली की थी और वो आज जौनपुर और गाजीपुर जिलों में चुनावी कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगी। सुशील चंद्र तिवारी, आकाशवाणी समाचार, वाराणसी।
उधर असम में विधानसभा की माजुली सीट पर उपचुनाव के लिए सात मार्च को वोट डाले जाएँगे। राज्यसभा के लिए चुने जाने के बाद इस सीट से केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के इस्तीफे के बाद ये उपचुनाव कराया जा रहा है।
अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रविवार को होने वाले पंचायत और नगर निगम चुनाव के मतदान के लिए प्रचार कल शाम समाप्त हो गया। 800 केंद्रों पर कुल दो लाख सत्तानवे हजार नौ सौ चालीस मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। मतगणना 8 मार्च को होगी। Bharatiya Janata Party, Congress, Telugu Desam Party, DMK और सीपीएम के अलावा दो स्थानीय पार्टियाँ और निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं।
वायुसेना के तीन सी सेवनटीन विमान ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत यूक्रेन के पड़ोसी देशों रोमानिया, पोलैंड और स्लोवाकिया से छह सौ उनतीस भारतीय विद्यार्थियों को लेकर आज तड़के दिल्ली के निकट हिंडन वायुसेना केंद्र पहुँचे। रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने यूक्रेन से सुरक्षित निकाले गए विद्यार्थियों की अगवानी की। श्री भट्ट ने कहा कि युवा और साहसी विद्यार्थियों के चेहरे पर खुशी और राहत देखकर उन्हें प्रसन्नता हुई है।
ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत संकटग्रस्त यूक्रेन से अब तक ग्यारह हजार से अधिक भारतीय नागरिकों को निकाला गया है। ये अभियान जारी है। आज सवेरे एक ट्वीट में विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने ऑपरेशन गंगा के लिए लगातार समर्थन देने के लिए भारतीय मिशन, विदेशी सरकार और स्वयंसेवकों को धन्यवाद दिया। इससे पहले कल विदेश मंत्रालय ने बताया कि अब तक बीस हजार से अधिक भारतीयों ने यूक्रेन सीमा छोड़ दी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया कि पिछले 24 घंटे में 18 उड़ानों से लगभग 4000 भारतीय स्वदेश लौटे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि अब तक यूक्रेन के पड़ोसी देशों से कुल 48 उड़ानें भारत लौटी हैं। उन्होंने ये भी बताया कि अगले 24 घंटों में भारतीय नागरिकों को लाने के लिए वायुसेना के चार सी सत्रह विमानों सहित 16 उड़ानें भरी जाएँगी। श्री अरिंदम बागची ने विश्वास दिलाया कि यूक्रेन से हर भारतीय को सुरक्षित निकाले जाने तक ये अभियान जारी रहेगा।
There will be some more left. We will continue to schedule flights, not only to bring those people back who have already crossed over, but also those who will or who are yet to cross over from Ukraine itself right now. So I just wanted to assure people who think the flights are ending, no, flights will continue till we manage to get the, everybody out who can leave Ukraine.
सुरक्षित वापसी अभियान के बारे में जानकारी देते हुए श्री बागची ने बताया कि यूक्रेन के पूर्वी हिस्से, विशेषकर खारकीव और पिशोचिन से भारतीयों की वापसी पर सबसे अधिक ध्यान दिया जा रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि यूक्रेन में भारतीय दूतावास ने वहाँ कुछ बसों का इंतजाम किया है। खारकीव में 300, पिशोचिन में 900 और सुमी में 700 भारतीय फंसे हुए हैं।
यूक्रेन स्थित ज़पोरिज़िया परमाणु शक्ति संयंत्र पर हमले के बाद रूस ने उसे नियंत्रण में ले लिया है। यूक्रेन के अधिकारियों के अनुसार यूरोप के इस सबसे बड़े परमाणु संयंत्र में हमले के बाद आग लग गई, हालाँकि अब ये सुरक्षित है। विकिरण का स्तर भी सामान्य बताया गया है। विश्व के कई नेताओं ने रूस पर पूरे महाद्वीप की सुरक्षा खतरे में डालने का आरोप लगाया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने इसे रूस का परमाणु आतंक बताया है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने रूस से ऐसे हमले फौरन रोकने की अपील की है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने कहा है कि ये हमले पूरे यूरोप की सुरक्षा के लिए सीधा खतरा है। श्री जॉनसन ने कहा कि वो इस मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक बुलाने की मांग करेंगे। इन तीनों नेताओं ने यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की से फोन पर बात की है। एक वीडियो में हमले के बाद परमाणु संयंत्र से आग की लपटें और धुएँ का गुबार निकलते देखा गया। यूक्रेन के परमाणु विभाग के अनुसार छह रिएक्टरों में से एक के भवन को नुकसान पहुँचा है, हालाँकि रिएक्टर की सुरक्षा प्रभावित नहीं हुई है। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं।
समाचार प्रभात में आपका फिर स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले एक नज़र मुख्य समाचारों पर। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण का मतदान जारी। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार आज शाम समाप्त होगा। संकटग्रस्त यूक्रेन से ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत अब तक ग्यारह हज़ार से अधिक भारतीयों को स्वदेश लाया गया। रूस ने यूक्रेन में यूरोप के सबसे बड़े परमाणु केंद्र पर कब्जा किया। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा। पाकिस्तान से कहा, वो आतंकी मामलों की जाँच और मुकदमा चलाने के लिए और कड़े कदम उठाए। बंगाल की खाड़ी में दक्षिण पश्चिम में दबाव का क्षेत्र गहरा गया है। ऑस्ट्रेलिया के महान क्रिकेटर शेन वॉर्न का निधन और मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के आज दूसरे दिन भारत छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन से आगे खेलेगा।
ये विशाल है ना इसका सब प्रॉपर चलता है।
कल उसके बैंक अकाउंट में पंद्रह हजार रुपए का फ्रॉड हुआ है पता है?
इसको तो कोई टेंशन ही नहीं होती है। देखना।
टेंशन क्यों? मेरी कोई गलती नहीं थी। फिर भी फ्रॉड होने पर मैंने तुरंत बैंक को इन्फॉर्म कर दिया। आरबीआई कहता है अगर आपके अकाउंट से किसी ने धोखे से पैसे निकाले हैं तो बैंक को जल्द से जल्द इन्फॉर्म कीजिए। तीन दिन के अंदर इन्फॉर्म किया तो कोई नुकसान नहीं होगा। जितना लेट करोगे उतना ज्यादा नुकसान। और सुन, सब चलता नहीं है, प्रॉपर चलाना पड़ता है। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
अधिक जानकारी के लिए एक चार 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 शून्य पर मिस्ड कॉल दें। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जनहित में जारी।
Financial action task force FATF ने एक बार फिर पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट में बनाए रखा है। फ्रांस की राजधानी पेरिस से संचालित इस संस्था ने पाकिस्तान से कहा है कि वो धन के अवैध कारोबार से जुड़े जटिल मामलों और मुकदमों को गंभीरता से ले। एफएटीएफ ने 4 मार्च को अपने पूर्ण सत्र के समापन पर यह निर्णय लिया। आतंकवाद रोकने की मद में धन कम करने और धन के अवैध कारोबार को लेकर पाकिस्तान जून 2018 से ही एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में है। इसके कारण पाकिस्तान के आयात निर्यात, नकदी जमा और अंतर्राष्ट्रीय ऋण प्राप्त करने पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। इस वर्ष एफएटीएफ के पूर्ण सत्र की अध्यक्षता जर्मनी ने की। इसमें दुनिया भर के 200 से ज्यादा सदस्यों और पर्यवेक्षक संगठनों ने हिस्सा लिया। इनमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, संयुक्त राष्ट्र और Egmont group of financial intelligence इकाइयां शामिल थीं।
भारत ने कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत 178 करोड़ बावन लाख का आंकड़ा पार कर लिया है। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने बताया है कि कल शाम 21 लाख सत्तर हजार से अधिक वैक्सीन डोज दी गईं। उन्होंने बताया कि अब तक दो करोड़ चार लाख से अधिक पात्र लोगों को एहतियाती डोज दी जा चुकी हैं। इनमें स्वास्थ्यकर्मी, अग्रणी श्रेणी के कार्यकर्ता और 60 साल से अधिक आयु वर्ग के व्यक्ति शामिल हैं।
पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम को अंतर्राष्ट्रीय सहयोग मजबूत करने तथा प्रमुख पर्यावरणीय चुनौतियों से निपटने के लिए सामूहिक कार्रवाई को प्रोत्साहित करना चाहिए। श्री यादव ने कल नैरोबी में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी के पचासवें सत्र पर राष्ट्रीय बयान जारी करते हुए कहा कि भारत महत्वपूर्ण पर्यावरणीय चुनौतियों से निपटने के लिए 1972 से संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के साथ जुड़ा हुआ है। श्री यादव ने कहा कि यूएनईपी पर्यावरण के क्षेत्र में अग्रणी वैश्विक संस्थाओं में से एक है और इसे लागू करने के तरीकों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए।
जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा है कि मोदी सरकार आंध्र प्रदेश में पोलावरम परियोजना के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि राज्य के पुनर्गठन के समय केंद्र ने इस परियोजना का वायदा किया था और इसे पूरा करने के लिए हर संभव मदद की जाएगी। श्री शेखावत ने कल मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी के साथ पूर्व और पश्चिम गोदावरी जिलों में पोलावरम पुनर्वास ग्रामों का दौरा किया। उन्होंने विस्थापित लोगों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करने के लिए श्री जगनमोहन रेड्डी की सराहना भी की। श्री शेखावत ने बताया कि केंद्र सरकार आंध्र प्रदेश के विकास के लिए प्रतिबद्ध है।
ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर तथा स्पिन के जादूगर के नाम से मशहूर शेन वॉर्न का कल थाईलैंड में निधन हो गया। वे बावन वर्ष के थे। दिल का दौरा पड़ने से उनकी मृत्यु की आशंका व्यक्त की जा रही है। वॉर्न ने 145 टेस्ट मैचों में 708 विकेट लिए। उन्होंने एक दिवसीय क्रिकेट में दो सौ तिरानवे विकेट लिए। वो ऑस्ट्रेलिया की ओर से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज थे।
सूचना और प्रसारण तथा खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने शेन वॉर्न के निधन पर शोक व्यक्त किया है। एक ट्वीट संदेश में श्री ठाकुर ने कहा कि शेन वॉर्न महान गेंदबाज थे जिन्होंने अपनी गेंदबाजी से दुनिया के क्रिकेट प्रेमियों का दिल जीता। उन्होंने कहा कि शेन वॉर्न हमेशा हमारी यादों में जीवित रहेंगे।
ऑस्ट्रेलिया के पूर्व विकेटकीपर रॉड मार्श का भी कल दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। वे चौहत्तर वर्ष के थे।
न्यूजीलैंड में महिला क्रिकेट विश्व कप के उद्घाटन मैच में कल वेस्टइंडीज ने मेजबान न्यूजीलैंड को तीन रन से हरा दिया। 260 रन के लक्ष्य के जवाब में न्यूजीलैंड की टीम दो सौ छप्पन रन पर आउट हो गई। न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर वेस्टइंडीज को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। इस समय दक्षिण अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच मैच खेला जा रहा है। भारतीय टीम कल पाकिस्तान के साथ अपने अभियान की शुरुआत करेगी। इंग्लैंड ने पिछली बार 2017 में विश्व कप जीता था। उसने फाइनल में भारत को हराया था। टूर्नामेंट राउंड रॉबिन आधार पर खेला जा रहा है। इसमें आठ देश भाग ले रहे हैं। ये टीमें हैं Bharat, Pakistan, Australia, Bangladesh, New Zealand, दक्षिण अफ्रीका, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज।
मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के दूसरे दिन भारत आज पहली पारी में छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन से आगे खेलना शुरू करेगा। कल पहले दिन का खेल समाप्त होने तक रविंद्र जडेजा 45 और रविचंद्रन अश्विन 10 रन बनाकर क्रीज पर थे। भारत और श्रीलंका के बीच दो मैचों की श्रृंखला खेली जा रही है। कप्तान के तौर पर रोहित शर्मा का ये पहला मैच है। पूर्व कप्तान विराट कोहली एक सौवां टेस्ट मैच खेल रहे हैं। भारत ने अपनी धरती पर श्रीलंका के साथ अब तक 20 टेस्ट मैच खेले हैं। भारत ने 11 मैच जीते हैं, जबकि 9 मैच ड्रॉ रहे हैं।
आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत आइए अब सुनते हैं आकाशवाणी की विशेष प्रस्तुति आजादी का सफर।
आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के संग।
भारत का शानदार स्वाधीनता संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है।
आकाशवाणी से हम आपके लिए रोजाना ला रहे हैं इस शानदार संघर्ष की झलक।
5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। ये राजनीतिक समझौता ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सत्याग्रह को समाप्त करने के बारे में था, जिसे गांधी जी ने दांडी मार्च के साथ शुरू किया था।
गांधी जी ने मार्च और अप्रैल 1930 के बीच दांडी मार्च की शुरुआत की।
The Great March for Liberty began. Gandhi started on his 241-mile-long trek from the ashram to Dandi.
a village on the sea coast, along with his chosen band of 78 ashram inmates, symbols of the national determination with a strong resolve and undaunted look. 61-year-old Gandhi, with his undying faith in the justice of the cause he was pursuing and in the success of the great campaign he had embarked upon, marched at the head of the procession with quick and unfaltering steps.
मार्च के अंत में बापू की गिरफ्तारी और कारावास ने ब्रिटिश भारत में बापू के और अधिक प्रभावी सविनय अवज्ञा आंदोलन को जन्म दिया। 1930 के अंत तक हज़ारों भारतीय जेल में थे और इस आंदोलन की खबरें दुनिया भर में आग की तरह फैल रही थीं। लॉर्ड इरविन इसे खत्म करने का तरीका ढूंढ रहे थे। इसके लिए गांधी जी को जनवरी 1931 में रिहा कर दिया गया।
कांग्रेस के तत्कालीन अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने गांधी जी को लॉर्ड इरविन के साथ बातचीत करने के लिए अधिकृत किया था।
संधि के अनुसार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन बंद करने के लिए सहमत हुए। कांग्रेस संवैधानिक सुधारों की रूपरेखा तैयार करने के लिए दूसरे गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने के लिए सहमत हुई। यह भी सहमति हुई कि ब्रिटिश शासन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाने वाले सभी आदेशों को वापस लेगा।
ये भी सहमति हुई कि अंग्रेज़ नमक पर कर हटा देंगे, जिससे भारतीयों को अपने स्वयं के उपयोग के लिए कानूनी रूप से नमक का उत्पादन, व्यापार और बिक्री करने की अनुमति मिली।
हम स्वतंत्रता सेनानी और राजनेता बीजू पटनायक के नाम से विख्यात विजयानंद पटनायक को भी याद करते हैं। उनका जन्म 5 मार्च 1916 को हुआ था। आधुनिक ओडिशा के वास्तुकार माने जाने वाले बीजू को प्यार से कलिंग के नायक और कलिंग के खारवेला के नाम से भी जाना जाता है।
बीजू पटनायक ने उड़ीसा के रेवेनशॉ कॉलेज में प्रवेश किया, लेकिन विमानन में उनकी रुचि के कारण उन्होंने बीच में ही कॉलेज छोड़ दिया और एक पायलट के रूप में प्रशिक्षण लिया। पटनायक ने एक निजी एयरलाइंस में नौकरी शुरू की, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत में वे रॉयल इंडियन एयरफोर्स में शामिल हो गए। सेवा में रहते हुए उनकी रुचि राष्ट्रवादी राजनीति में बढ़ी।
बर्मा में ब्रिटिश कमांड के तहत लड़ने वाले भारतीय सैनिकों को राजनीतिक पत्रक पहुँचाने और कांग्रेस पार्टी के नेताओं को पूरे भारत में उनके ठिकाने से लेकर गुप्त बैठकों में ले जाने जैसे कार्यों के कारण अंग्रेज़ों ने उन्हें जेल में डाल दिया था।
बीजू पटनायक भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हो गए और 1943 में उन्हें दो साल के लिए जेल भेज दिया गया। बीजू ने उन्नीस में नीदरलैंड के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम में इंडोनेशिया की सहायता करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इंडोनेशियाई प्रधानमंत्री सुल्तान जाहरिर को औपनिवेशिक डच द्वारा निगरानी में रखा गया था।
जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें बचाने का जिम्मा बीजू पटनायक को सौंपा। बीजू ने सभी बाधाओं को पार किया और जावा के लिए उड़ान भरी। वे 22 जुलाई 1947 को जावा द्वीपों से सुल्तान जाहरिर और कर्मचारियों को पहले सिंगापुर और अंत में दिल्ली लेकर आए। इसके लिए कृतज्ञ इंडोनेशिया ने बीजू पटनायक को सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भूमिपुत्र से सम्मानित किया था।
চিরবন্দিতা এই মাটি মা বন্ধনে বান্ধি কাহে কাহে আরে ভূমিপুত্র সিয়ে।
1946 में बीजू पटनायक उत्तर कटक निर्वाचन क्षेत्र से ओडिशा विधानसभा के लिए निर्विरोध चुने गए। वे दो बार ओडिशा के मुख्यमंत्री बने। इस महान स्वतंत्रता सेनानी को हमारा नमन।
आज बस इतना ही। आज़ादी का सफ़र आकाशवाणी के संग। कल फिर मिलेंगे नई कड़ी के साथ।
आकाशवाणी समाचार सुनते रहें और आजादी के अमृत महोत्सव में हमारे साथ शामिल रहें।
आजादी के 75 वर्षों का पर्व अमृत महोत्सव के पावन अवसर पर आकाशवाणी समाचार लेकर आया है अमृत महोत्सव क्विज। आप भी इस क्विज का हिस्सा बन सकते हैं। हमारे समाचार बुलेटिनों में पूछे गए स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े प्रश्नों का जवाब देकर। आपसे ये सवाल प्रत्येक सोमवार और मंगलवार को सुबह आठ बजे प्रसारित होने वाले बुलेटिन समाचार प्रभात में पूछे जाएंगे। श्रोता email Amrit Mahotsav quiz at Prasar Bharati dot G O V dot in पर अपने जवाब भेज सकते हैं। आप अपने जवाब व्हाट्सएप नंबर आठ आठ दो छह पाँच चार छह दो छह दो पर भी भेज सकते हैं। विजेता का चुनाव सही जवाबों में से लकी ड्रॉ के माध्यम से होगा और इसकी घोषणा अगले दिन इसी बुलेटिन में की जाएगी। विजेता को प्रमाण पत्र के साथ एक उपहार भी दिया जाएगा। साथ ही विजेता का नाम हमारे ट्विटर हैंडल पर भी फ्लैश होगा। तो आइए मनाएं आजादी के 75 वर्षों का पर्व अमृत महोत्सव आकाशवाणी समाचार के साथ।
बंगाल की खाड़ी में दक्षिण पश्चिम में कल शाम हवा का दबाव काफी अधिक बढ़ गया। मौसम विभाग से जारी बुलेटिन के अनुसार गहरे दबाव का ये क्षेत्र अब श्रीलंका में त्रिंकोमाली की ओर बढ़ रहा है। विभाग का अनुमान है कि दबाव का एक क्षेत्र उत्तर पश्चिम की ओर बढ़कर उत्तरी तमिलनाडु और समुद्री सीमा में केंद्रित हो सकता है।
और अब एक नज़र आज के मौसम पर। राजधानी दिल्ली में आज दिन में तेज हवाएँ चलेंगी। मुंबई और कोलकाता में आसमान साफ़ रहेगा। चेन्नई में बादल छाए रहेंगे। इन महानगरों में न्यूनतम तापमान 14 और अधिकतम 38 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। श्रीनगर, लेह और गिलगित में बादल छाए रह सकते हैं। जम्मू और मुजफ्फराबाद में आसमान साफ़ रहेगा। शिलोंग, कोहिमा और ईटानगर में बादल और अगरतला में कोहरा छाया रहेगा। गुवाहाटी, इम्फाल और आइजॉल में आसमान साफ़ रहेगा।
और रवि, अब बताएँ आज के समाचार पत्रों में क्या विशेष है?
लवलीन, रूस यूक्रेन के बीच जारी युद्ध पर नवभारत टाइम्स लिखता है, रूस ने यूक्रेन के एटमी प्लांट पर किया कब्जा। दैनिक जागरण की सुर्खी है, जपोरीजिया परमाणु संयंत्र पर हमले के बाद संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक बुलाई गई। पत्र आगे लिखता है, संकट चाहे जितना गहरा हो, भारत के प्रयास उससे ज़्यादा बड़े रहे। राष्ट्रीय सहारा कहता है, भारत ने मतदान में हिस्सा नहीं लिया। जनसत्ता की सुर्खी है, लोगों को निकालने के लिए संघर्ष विराम की अपील की भारत ने। उत्तर प्रदेश विधानसभा के सातवें और अंतिम चरण के मतदान से पहले विभिन्न दलों के जमकर प्रचार करने की खबरें सभी अखबारों में हैं। हिंदुस्तान ने इसे पहली खबर बनाते हुए लिखा है, यूपी के रण में सियासी दिग्गजों ने दिखाया दम। अमर उजाला की सुर्खी है, सातवें द्वार पर होगा भीषण संग्राम। भारत में हरित हाइड्रोजन का वैश्विक केंद्र बनने की क्षमता प्रधानमंत्री के इस बयान को दैनिक जागरण ने प्रमुखता से दिया है। पत्र ने श्री मोदी के हवाले से लिखा है, ऊर्जा और सतत विकास हमारे पुरातन परंपराओं से प्रेरित हैं और भविष्य की आकांक्षाओं और पूर्ति का मार्ग भी हैं। लोक सत्य ने उनके इस बयान को दिया है कि स्वच्छ ऊर्जा क्षेत्र में नए विकल्प तलाशने की ज़रूरत। रेलगाड़ियों को टकराने से बचाने के लिए कवच प्रणाली के सफल परीक्षण को अमर उजाला सहित सभी अखबारों ने सचित्र देते हुए लिखा है, नाम की तरह बड़े हादसों से बचाती है ये प्रणाली। अंतर्राष्ट्रीय जनजातीय फ़िल्म महोत्सव अरुणाचल में शुरू होने के लिए पूरी तरह तैयार। राष्ट्रीय सहारा की खबर है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मणिपुर में विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण का मतदान जारी। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का प्रचार आज शाम समाप्त होगा। संकटग्रस्त यूक्रेन से ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत अब तक ग्यारह हज़ार से अधिक भारतीयों को स्वदेश लाया गया। रूस ने यूक्रेन में यूरोप के सबसे बड़े परमाणु केंद्र पर कब्जा किया। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा। पाकिस्तान से कहा वो आतंकी मामलों की जाँच और मुकदमा चलाने के लिए कड़े कदम उठाए। बंगाल की खाड़ी में दक्षिण पश्चिम में दबाव का क्षेत्र गहरा गया है। ऑस्ट्रेलिया के महान क्रिकेटर शेन वॉर्न का निधन और मोहाली में श्रीलंका के साथ पहले क्रिकेट टेस्ट मैच के दूसरे दिन भारत आज छह विकेट पर तीन सौ सत्तावन रन से आगे खेलेगा। इसके साथ ही समाचार प्रभात का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।